नमस्कार, lead india के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है कि चंडीगढ़ में आप कैसे 3 घंटे में लव मैरिज कर सकते हैं। देखिए, आपने चंडीगढ़ के जो लोग भी पंजाब के रहने वाले हैं, आप को प्रोसेस के बारे में पता नहीं मालूम है या नहीं मालूम है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यदि आप पंजाब के रहने वाले हैं और आप लव मैरिज करने के बारे में सोच रहे हैं तो लव मैरिज करने के लिए दो तरीके से किया जा सकता है। जो भी सिख हैं, पंजाबी हैं, वो लोग भी हिंदू होते हैं, तो आप अगर चाहें तो आप आर्य समाज या हिंदू मैरिज एक्ट के माध्यम से शादी कर सकते हैं, जिसमें पहले आपकी शादी आर्य समाज में होगी, या अगर आप चाहें तो गुरुद्वारे से भी आप अपनी शादी कर सकते हैं। और एक बार जब आपकी शादी हो जाती है, जब आपकी लव मैरिज यानी शादी हो गई, मतलब कि मैरिज हो गई, एक बार जब आपकी मैरिज हो जाती है उसके बाद से जो प्रोसेस होता है वो रजिस्ट्रेशन का होता है। चंडीगढ़ में 90% लोग जो है लव मैरिज कराने के बाद से यानी शादी कराने के बाद से सीधे हाई कोर्ट जाते हैं और हाई कोर्ट में जाकर के वहां से प्रोटेक्शन ऑर्डर करवाते हैं। प्रोटेक्शन ऑर्डर का मतलब ये होता है कि जो आपको आ, मैरिज हुई है उसके बाद से हम हाई कोर्ट चले गए और हमने जाकर के हाई कोर्ट में बोला कि शादी कर लिया है और शादी करने के बाद से हमें प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट है, उसके लिए हाई कोर्ट से ऑर्डर आ जाता है और ये ऑर्डर अमूमन एक हफ्ते के अंदर आ जाता है। जैसे ही एक हफ्ते के अंदर ये हाई कोर्ट का ऑर्डर आ जाता है उसके बाद से लड़का और लड़की फ्री होते हैं, किसी भी एसपी ऑफिस में जा सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं और इनको कोई परेशान नहीं कर सकते हैं। ये तो हो गया जो नॉर्मल प्रैक्टिस है जो चंडीगढ़ में चलता है। लेकिन अब एक सवाल आपके मन में उठ रहा होगा कि इसमें क्या मैरिज का रजिस्ट्रेशन कोर्ट में हुआ है? तो दोस्तों, मैं आपको यह बता दूं कि इसमें कोर्ट में मैरिज का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ, क्योंकि आपको हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन तो मिल गया, आपने लव मैरिज तो कर लिया, आपकी शादी वैलिड तो हो गई इस मामले में कि आपने गुरुद्वारे में या आर्य समाज में आपने शादी कर लिया, लेकिन मैरिज कोर्ट में रजिस्टर्ड हुआ ऐसा नहीं हुआ। और आपको अगर स्पाउस वीजा लेना हो या किसी भी तरीके का बेनिफिट लेना हो तो हाई कोर्ट के प्रोटेक्शन ऑर्डर से आपको वो सब चीज नहीं मिल सकता है, आपको मैरिज रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा। तो चूंकि पंजाब में मैरिज रजिस्ट्रेशन एक डिफिकल्ट प्रोसेस है, वहां पे नहीं हो पाता है, इस वजह से ज्यादातर लोग हाई कोर्ट प्रोटेक्शन करवाते हैं। अगर आपको मैरिज रजिस्ट्रेशन करवाना है या जैसे मैंने प्रोसेस बताया कि आप पहले मैरिज कर लें फिर मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा लें, या मैरिज कर लें और हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन ले लें, ये सभी सर्विसेज अवेलेबल हैं, आपको मिल सकती हैं। बस आपको करना यह है कि आप हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर कॉल कर लें। अब मैं आपको कुछ और चीजें बता दूं।
जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है वो ये है कि अभी भी अगर आपको शादी करनी है तो लड़कियों की एज 18 वर्ष है और लड़कों की एज 21 वर्ष है। डॉक्यूमेंट्स आपको मालूम है कि दोनों के आधार कार्ड लगेंगे, दोनों का बर्थ प्रूफ यानी कि टेंथ की मार्कशीट हो या फिर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट हो, और एक एक आईडी प्रूफ, चाहे पैन कार्ड हो, वोटर आईडी हो, पासपोर्ट हो, कुछ भी हो, इससे आपका काम हो जाएगा। छह छह फोटो चाहिए होता है और आपका काम हो जाएगा। इसमें दो विटनेस की भी रिक्वायरमेंट होती है। तो उम्मीद है कि अगर आप चंडीगढ़ या पंजाब के रहने वाले हैं, चाहे आपको marriage करके हाई court से प्रोटेक्शन लेना हो या फिर court से marriage का रजिस्ट्रेशन करवाना हो, किसी भी प्रोसेस के लिए आप कांटेक्ट कर लीजिए, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Thank you.